Hello my dear students, dear student, आज आप लोग को एक ऐसे Supreme Court के जजमेंट के बारे में हम बताएंगे जिसमें ऑनरेबल Supreme Court ने ये बोला कि एक ऐसा कानून है जिसका सबसे ज़्यादा दुरुपयोग हो रहा है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि ऑनरेबल Supreme Court ने किस कानून को सबसे ज़्यादा दुरुपयोग वाला कानून बताया और ये कानून समाज से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। इस कानून का पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, सारी चीज़ें हम आप लोग को इस वीडियो में बताते हैं और आप इसको पूरा लास्ट तक देखते रहिए। Dear student, I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha Refresher, online law classes from Allahabad. जिन स्टूडेंटों ने अभी तक Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें। देखिए, Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल एक ऐसा चैनल है जिसको एक बार अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको जो भी Law से related video Pariksha Refresher law classes का बनेगा वो आपको आपके सिस्टम पर इंडिकेट होने लगेगा। ये चैनल फ्री ऑफ कास्ट है और सबसे अच्छी बात है कि ये फुली Law के स्टूडेंटों के लिए डिवोटेड है। इसमें आप लोग को Law से रिलेटेड कोई वैकेंसी एडवर्टाइज होती है वो आपको बताया जाता है और इसके साथ साथ कोई आप लोग का रिजल्ट निकलता है या एआईबी जैसे एग्जामिनेशंस की बात होती है, honourable high court Supreme Court के जजमेंट होते हैं, पार्लियामेंट के कोई नया कानून की जिक्र होता है और कोई ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होता है, ये सब आप लोग को इस चैनल पर बताया जाता है। इसके साथ साथ हमारे चैनल पर आप लोगों को ढेर सारे सुपर स्पेशलिस्ट आते हैं बीच बीच में, साइकोलॉजिस्ट के फॉर्म में, जूरिस्टिक के फॉर्म में, सेलेक्टेड स्टूडेंट के फॉर्म में, वो आप लोग को सारी जानकारी समय समय पर देते रहते हैं। तो चलो डियर स्टूडेंट, आज हम लोग बात करते हैं कि एक ऐसे कानून को जिसको हम लोग कहते हैं protection of women from domestic violence act 2005। ये महिलाओं का घरेलू हिंसा से संरक्षण के लिए 2005 में ये कानून बनाया गया था। वैसे तो देखो ये कानून के बारे में जिक्र पहले भी हो चुका है और 2005 में इसको एक अलग से एक्ट के फॉर्म में दिया गया। तो पहले तो चलो हम लोग देखते हैं कि Supreme Court का क्या डिसीजन आया है। देखिए, ऑनरेबल Supreme Court ने कहा है कि जो घरेलू हिंसा अधिनियम है, जिसको अभी हमने आपको domestic violence act बताया, सबसे अधिक दुरुपयोग वाला कानून है। ऑनरेबल Supreme Court का ये स्टेटमेंट है कि जो घरेलू हिंसा अधिनियम है सबसे ज़्यादा दुरुपयोग वाला कानून है। देखिए, ऑनरेबल Supreme Court ने कहा कि जो भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे ए है, विवाहित महिलाओं के साथ क्रूरता, देखो आईपीसी में ये 498 ए में था, अब ये आ गया है बीएनएस के सेक्शन 85 में, जिसको हम लोग भारतीय न्याय संहिता कहते हैं, न्याय कानून में 85 में आ गया। तो जरा Supreme Court के ओरिजिनल वर्ड को हम लोग पढ़ते हैं। Supreme Court ने कहा कि भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे ए विवाहित महिलाओं के साथ क्रूरता और घरेलू हिंसा के प्रावधान सबसे अधिक दुरुपयोग किए जाने वाले कानून में से है। यह ऑनरेबल Supreme Court का है। और देखो ये Supreme Court का जो ये स्टेटमेंट है, ये तीन जजेस की बेंच ने कहा है। वो जज साहब लोग कौन थे? Honourable justice B R Gavai, honourable justice Prashant Kumar Mishra, honourable justice K V Viswanathan की एक पीठ थी। उसने भरण पोषण से संबंधित एक वैवाहिक विवाद की सुनवाई के दौरान यह टिप्पणी की। ये जो जज साहब लोग हैं, एक मैटर को सुन रहे थे मेंटेनेंस का, उस पर उन्होंने ये टिप्पणी दिया। जस्टिस गवई का क्या कहना था, जरा ध्यान से। ऐसे मामलों में, किसमें मामलों में? घरेलू हिंसा के मामलों में स्वतंत्रता प्राप्त करना अच्छी बात है, महिलाओं को अगर स्वतंत्रता अच्छी बात है। अपनी टिप्पणी को स्पष्ट करने के लिए उन्होंने एक मामले का जिक्र किया। जस्टिस गवई ने कहा कि नागपुर में मैंने ऐसा मामला देखा कि जिसमें लड़का शादी के बाद अमेरिका चला गया और एक दिन भी पत्नी के साथ नहीं रहा, इसके बावजूद उसे 50 लाख रुपए देने पड़े। ये जस्टिस गवई का कहना है। जस्टिस गवई ने आगे कहा, मैं खुले तौर पर कह सकता हूँ कि घरेलू हिंसा वह धारा चार सौ अट्ठानवे ए सबसे अधिक दुरुपयोग किए जाने वाले प्रावधानों में से एक है। यानी जितने भी एक्ट है उसमें सबसे ज़्यादा दुरुपयोग जो हो रहा है मैरिड वुमेन्स के द्वारा किया जा रहा है, हस्बैंड और हस्बैंड के रिलेटिव्स के साथ किया जा रहा है, वो एक्ट है domestic violence act. वो सेक्शन है आईपीसी की 498 जो प्रेजेंट टाइम में बीएनएस के सेक्शन नंबर 85 है। आईपीसी के जगह आप लोग जानते हैं 1 जुलाई 2024 से आईपीसी के जगह पर बीएनएस आ गया है, भारतीय न्याय संहिता। उसकी जो सेक्शन नंबर 85 है उसमें डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में बात कही गई है कि जो क्रुएल्टी होती है वो 85 में बताया गया है। डियर स्टूडेंट, ये कोई पहली बार ऑनरेबल Supreme Court ने नहीं कहा, इसके पहले भी Supreme Court ने ऐसी टिप्पणी की थी। वो टिप्पणी थी misuse of the misuse of the 498 A IPC, यानी कि जो धारा चार सौ तिरासी है इसका भयंकर दुरुपयोग मैरिड वुमेन्स के द्वारा किया जा रहा है। वो केस ला था Rajesh Sharma versus state of UP, Rajesh Sharma versus state of UP 2017। देखिए जरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पर आते हैं। हमारी संसद ने क्रिमिनल Law अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1983 के द्वारा एक आईपीसी में सेक्शन जोड़ी 498 ए, क्योंकि ऐसे मामले आते थे जिसमें यह कहा जाता था कि जो मैरिड वुमेन्स होती हैं उनको उनका हस्बैंड और जो हस्बैंड के रिलेटिव्स होते हैं, यानी जो इन लॉज होते हैं, वो उन्हें क्या करते हैं, प्रताड़ित करते हैं, उनके साथ क्रुएल्टी करते हैं, उनको फिजिकल पेन देते हैं, उनको मेंटल पेन देते हैं, उनको इकोनॉमिकली पेन देते हैं। ये सब बातों को लेके संसद ने कानून बनाया कि अगर ऐसा होगा तो जो हस्बैंड और हस्बैंड के रिलेटिव्स होंगे उनको पनिशमेंट दिया जाएगा 498 ए में।
मामला जब देखा गया कि महिलाओं की कंप्लेंट बहुत आने लगी, इतनी ज़्यादा आने लगी, तब संसद को एक अलग से माइनर एक्ट बना देना पड़ा, Domestic Violence Act, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 बनाया तो गया था कि नारियों के साथ कोई जो मैरिड वुमेन्स हैं उनके साथ कोई क्रुएल्टी ना हो, उनका मान सम्मान बने रहे, वो अपने इलाज के साथ अच्छे रूप में रहे। तो ये तो कानून बनाया गया था पॉजिटिव वे को लेकर, लेकिन आने वाले समय में देखा गया कि थोड़ी सी बात पर इसका क्या होता है, मैरिड वुमेन्स अपने हस्बैंड और हस्बैंड के रिलेटिव्स के अगेंस्ट क्रिमिनल सूट फाइल कर देती है। इसका नतीजा गया कि ऑनरेबल Supreme Court ने देखा कि केस तो रजिस्टर्ड हो जाता है, लेकिन बाद में क्या होता है कि प्रूफ नहीं मिलता, या तो उसमें इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के द्वारा फाइनल रिपोर्ट लगाई जाती है या ट्रायल कोर्ट के द्वारा एक्यूज बनाए गए हस्बैंड और हस्बैंड के रिलेटिव्स को एक्यूटल कर दिया जाता है। तो Rajesh Sharma versus state of UP में ऑनरेबल Supreme Court ने कहा कि पिछले चार पाँच साल के केसेस को जो क्रुएल्टी के, डोमेस्टिक वायलेंस के रजिस्टर्ड हुए थे, उसमें 80 से 90 परसेंट केसेस में कोई एविडेंस ही नहीं मिला ट्रायल कोर्ट को, और ट्रायल कोर्ट को एक्यूज पर्सन को एक्यूटल करना पड़ा। तो डियर स्टूडेंट, ये जो डोमेस्टिक वायलेंस है आपके जुडिशरी का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि ऐसा कौन सा कानून है जिसका सबसे ज़्यादा दुरुपयोग हो रहा है, जिसका सबसे ज़्यादा मिसयूज हो रहा है। तो आपका आंसर होगा कि जो आईपीसी के सेक्शन 498 थी है 85 बीएनएस, उसका दुरुपयोग हो रहा है, और Domestic Violence Act 2005 का दुरुपयोग हो रहा है। तो ये आप लोग के लिए डियर स्टूडेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो था, इसीलिए सर को आपके सामने आना पड़ा। देखिए डियर स्टूडेंट, आप लोग के लिए जो नया क्रिमिनल Law आया है, उस नए क्रिमिनल Law का जितने भी एमसीक्यू हैं बीएनएस, बीएनएसएस और बीएसए के, आप लोगों के लिए एक जगह पर कंपाइल कर दिया गया थ्री इन वन। ये जो हायर यूपी की हायर जुडिशरी होने जा रही है उसमें बहुत यूज़फुल है। इसके साथ आगे के जो भी एग्ज़ाम होंगे उसमें ये बहुत ही यूज़फुल है। और जो स्टूडेंट एआईबी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, एआईबी में कह दिया गया है कि नया क्रिमिनल्स Law भी आएगा, उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें 1200 क्वेश्चन दिए गए हिंदी और इंग्लिश में, डिग्लॉट एडिशन है, आपके लिए बहुत यूज़फुल है। एआईबी के लिए आप लोग के लिए एक अलग से गाइड निकली हुई है, इस गाइड को मंगा के आप लोग पढ़ सकते हैं। ये गाइड और क्रिमिनल Law दोनों को साथ साथ पढ़ेंगे तो आपको क्या होगा कि जो एआईबी में अगर आप जनरल कैटेगरी के या ओबीसी कैटेगरी के हैं तो 45 नंबर पाना है, 45 से ज़्यादा आप आ जाएंगे। और आप लोगों के लिए एआईबी पर ढेर सारे वीडियो सर ने दे रखे हैं, आप यूट्यूब पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। देखिए, जिन स्टूडेंट को मेंस का, न्यू क्रिमिनल Law का मेंस का नोट्स चाहिए, जैसे जो छत्तीसगढ़ का हायर जुडिशल हो रहा है, छत्तीसगढ़ के हायर जुडिशरी में क्या आ रहा है कि नया क्रिमिनल Law आ रहा है, तो ये नया क्रिमिनल Law छत्तीसगढ़ जुडिशरी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद जो आप मेंस का एग्ज़ाम देंगे, चाहे एपीओ का, चाहे जुडिशरी का, हायर जुडिशरी का, उसके लिए भी बहुत यूज़फुल है। अब डियर स्टूडेंट, कैसे इन नोट्सों को मंगाएं, तो ये दो व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पर शो कर रहा है। इसमें से किसी भी व्हाट्सअप नंबर पर आप अपना कंप्लीट पोस्टल एड्रेस लिखेंगे, नाम, पता, पिन कोड, डिस्ट्रिक्ट सब लिखेंगे और आप इसमें यह भी लिखेंगे कि आपको कौन सा नोट्स चाहिए। जब आपका पोस्टल एड्रेस आ जाता है तो कोचिंग का क्यूआर कोड जाता है और उसमें आपको क्या होता है कि जो उसका पेमेंट होता है डिपॉजिट करना पड़ता है, फिर रजिस्टर पार्सल आपके द्वारा दिए गए एड्रेस पर आपको सेंड कर दिया जाता है। Thank you my dear student, next video में फिर मिलते हैं।